तो दोस्तों स्वागत है आपका इस चैनल पे और मैं आपको आज बताने वालों आपकी demanded एक content जिहां दोस्तों आप लोगोंने डिमांड किया था कि भाई बताओ कि कैसे आप लोग Android से remove कर सकते हैं किसी भी Google account को या Gmail account को दोस्तों अगर आप लोगों भी ऐसे कोई question आते हैं तो आप लोग भी नीचे में comment करके मुझसे पूछ सकते हैं और मैं पका आप लोग ले एक वीडियो बना के आपके questions का answer करूँगा तो दोस्तों यहां पर एक भाई ने पूछा था कि how to remove Google account from Android device दोस्तों मेरा फर्स बंद है कि मैं आपको बताओं कि कैसे आप लोग remove कर सकते हैं जैसे कि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं इस वीडियो के अंदर कि यहां पर आपके सामने बहुत सारे account हैं जो कि मेरे phone के अंदर already saved हैं और अब मैं चाहता हूँ कि एक इन में से account को मैं उड़ा दूँ अपने phone से दोस्तों ऐसा कैसे कर सकते हैं वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ और फिर जब आपको इसकी requirement नहीं होती आप चाहते हैं उसको remove करना अपने phone के अंदर से दोस्तों यह जो trick है कि work करेगी android के उबर और मैं specifically android के लिए trick बताने वाला हूँ आपको तो दोस्तों चले start करते हैं और बताते हैं आपको how to remove Google account from your android device तो भाई इस वीडियो को मैं बहुत जल्दी complete कर दूँगा बहुत ही quick trick है यह जिसके वज़े से आप लोग delete कर पाएंगे अपना Google account दोस्तों आपको करना क्या है आपके phone के पास एक application होगी जो की 100% हर phone में मिलेगी कैसा भी phone हो कैसा भी android phone हो उसमें एक application जिरू मिलती है जिसका नाम है दोस्तो Gmail यहां दोस्तों एक default application है हर phone में डली हुई आती है कोई disable करते तो बात अलग है नहीं तो हर phone में मिलेगी ही मिलेगी तो चले दोस्तों Gmail के इंदर हम आगे हैं अब आपको बताते हैं कि कैसे आप लोग delete कर सकते हैं अपना Google account तो दोस्तों आपको यहां पे क्या करना है अपने Google account यह Gmail account को remove करने के लिए firstly आपको Gmail app में जाना है after that दोस्तों अगर आपके पास कोई पुराना phone है Android का तो दोस्तों आपको यहां पे उपर जो icon दिख रहे है जैसे कि आप देख पार है यहां पर एक icon है वो icon आपको यहां पर नहीं मिलेगा ठीक है आपको कहां मिलेगा आपको यहां पर three lines पर click करोगा तो यहां पर कहीं पर मिलना चाहिए अगर दोस्तों आप नए devices पर हैं तो जैसा मैं दिखा रहा हूँ आपको वैसा वैसा आप follow कर सकते हैं तो यहां पर ऊपर टॉप पर आपको यहां पर click करना है और दोस्तों click करने के बाद आप लोग जैसा की देख सकते हैं यहां पर बहुत सारी accounts आपको दि जिससे हमें कोई लेना देना है नहीं दोस्तों वापस आप इसको इसी मेन्यू के अंदर आईए कुल मलाके इसी मेन्यू से हम लोग खेल कर जाएंगे अभी देखिए अब अब हम लोग इस मेन्यू में आने के बाद यहां पर नीचे एक option मिलेगा आपको manage accounts on this device दोस्तों य दोस्तों हम लोग करने जाना है करिश्मा दोस्तों आपको यहां पर क्या करना है आपको basically वो अला Google account सेलेक करना है जिसको आप delete करना चाहते हैं और मैं इसको remove करना चाहते हूं तो मैं इसको select कर दोगा दोस्तों select करते साथ ही आपको कुछ ऐसा menu दिखेगा अगर ऐसा menu ना बीदेब दोस्तों आपको कही नगी पर options का menu मिलेगा जहां पर एकुरेंगे तो आपको remove औका option मिल जाएगा दोस्तों इस द्पर करने पर यह confirmation महांगे आपको जिस confirmation मांगने के बाद अगर आप यहां पर remove account पर click कर देंगे तो भाई यह account आपके phone से उड़ जाएगा completely जिसका मतलब यह है दोस्तों आपके phone से उसके calendar, contacts या फिर कुछ भी Gmail जितनी भी related services हैं गूलगी सारी सारी यहां से उड़ जाएगी और अब आपके phone के अंदर सिर्फ वही account रहेंगे जो उनसे आपने रखे हैं और बाकी सारे delete हो जाएगे तो उमीद करता हैं दोस्तों आप लोग भी remove कर पाएंगे अपने phone से किसी भी Gmail account को या Google account को easily